हाय एवरीवन, मेरा नाम है ब्रजेश कुमार सिंह, मैं l1coaching का डायरेक्टर हूँ। जो बच्चे यू० पी० बोर्ड में ट्वेल्थ पास किए हैं अच्छे मार्क्स से और टेंथ पास किए हैं, सबको मेरी तरफ से बधाई, बहुत सारी बधाइयाँ। और सम्मान के लिए हम लोग एक, अ, यू० पी० बोर्ड के बच्चों के लिए सम्मान समारोह ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं। आप सभी लोग इनवाइटेड हैं। जो मुझे सुन रहे हैं, यदि आप अपने स्कूल में टॉप फाइव स्टूडेंट्स में से आते हैं तो नीचे लिखे जो नंबर्स हैं, तीन चार नंबर जो आपको दिख रहे हैं, उस पर कॉल करके डिटेल पता करिए, ताकि हम आपको बता सकें, वेन्यू शेड्यूल बता सकें कि आप आएँ, अपने पेरेंट्स के साथ आएँ। I T B H U के प्रोफेसर, बी एच यू के डॉक्टर्स आपको एड्रेस करेंगे, बताएंगे कि आप में कितना पोटेंशियल है, कैसे आई आई टी क्वालिफाई करना है, नीट क्वालिफाई करना है। तो जो टेंथ के बच्चे हैं, यू० पी० बोर्ड के टेंथ के बच्चे जो टेंथ पास कर रहे हैं अच्छे मार्क्स से और साइंस लेने जा रहे हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो आकर समझें कि आप किसी से कम नहीं हैं। यदि फाउंडेशन कोर्स दो साल कर लिए तो विश्वास मानिए आप छा जाएंगे पूरे देश में। तो आप आइए, प्राउड की बात, गर्व की बात तो है ही, आप अपने घर वालों के लिए एक सम्मान, अ, लेकर आए हैं, आप बोर्ड में इतना बड़ा अचीवमेंट आपका वो आप पाए हैं, तो आप आइए, आप हमारे, अ, गेस्ट से जो I T B H U के प्रोफेसर हैं, बी एच यू के डॉक्टर हैं, I T N faculties हैं, I T N को I T qualify I T N से उनसे मिलिए, इंटरैक्ट करिए और अपने इंडिविजुअल लेवल पे अपने पाथ को समझिए कि वो ट्रैक क्या है जिस पे आप चल कर वो चीज़ अचीव कर सकते हैं जो आप ख्वाब बुने हुए हैं, सपने जो आप बनाए हुए हैं उसको पूरा कर सके। तो इसके लिए फिर से मैं याद दिला दूं, डेट, शेड्यूल, वेन्यू सब डिटेल आपको इस नंबर पे बताया जाएगा जो नीचे लिखा है। उस दिन हम लोग अनाउंस करेंगे दो करोड़ की स्कॉलरशिप, दो करोड़, क्योंकि माना जाता है कि यू० पी० बोर्ड के जो बच्चे होते हैं यू० पी० बोर्ड में जनरली इसलिए होते हैं इन जनरल क्योंकि इकोनॉमिकली कमज़ोर होते हैं, पर वो हिंदी माध्यम के कारण, चाहे रूरल बैकग्राउंड के कारण, स्मॉल टाउन के कारण, छोटा स्कूल के कारण, टीचर्स अच्छे अवेलेबल नहीं थे, कोचिंग बहुत बढ़िया नहीं थी, इन सब पूरा कलेक्टिवली वो मिलाकर उन्हें फील होने लगता है कि वो अच्छा नहीं कर सकते। तो ख्वाब तो उनका होता है उड़ान भरने की, लेकिन वो पूरा करने का उन्हें कोई नज़र मतलब उन्हें नज़र नहीं आता कि कैसे किया जाए। तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है, आप बिल्कुल मिस मत करिएगा, क्योंकि जल्दी ही हम लोग सम्मान समारोह रखने वाले हैं और आप इस नंबर पे दिए हुए नंबर पे किसी पे भी कॉल करके डिटेल पता कर सकते हैं। जल्दी ही हम लोग सम्मान समारोह ऑर्गेनाइज करेंगे। तो आइए, जानिए, अपने पेरेंट्स को ज़रूर लेके आइएगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है तीन एलिमेंट आप खुद, आपके पेरेंट्स और टीचर्स, तीन मिल के आपको इस तरह की इस तरह का कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर देते हैं कि आप उन बुलंदियों को छूते हैं जो आप खुद भी इमेजिन न किए हों शायद। यूपी बोर्ड के बच्चे कम सफल हो पाते हैं, उसके रीजंस यही सब हैं जो मैं गिनवा रहा था। वो इकोनॉमिकली कमज़ोर होते हैं, वो खेत गिरवी रखकर, माँ की गहने बेचकर या किसी तरह से कर्ज लेकर वो बच्चा कहीं कोटा जाता है, कानपुर दिल्ली जाता है, बनारस आता है, पर उसको सहारा देने वाला कोई नहीं होता। तो हम लोगों के पास एक बड़ा स्कॉलरशिप है जो आपको देने वाले हैं हम लोग। और दूसरा एक और बड़ा आपके के लिए खुशखबरी मैसेज है कि हम ही लोग हैं जो एक बड़ा अमाउंट के साथ में बच्चों को क्वालिफाई होने के बाद उनके कॉलेज में पढ़ाते हैं। उनको लैपटॉप मिलता है, यदि क्वालिफाई कर गए, अच्छी जगह पहुंच गए, आईआईटी, एनआईटी या नीट में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में पहुंच गए तो एक रुपये आपका नहीं लगेगा। हॉस्टल का पूरा फ़ी लाखों रुपए लगता है उनका ट्यूशन फ़ी, लैपटॉप, सब कुछ, फिर मतलब आपको एक रुपए नहीं लगेगा। ये गार्जियन के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो लोग आपके सामने आते हैं, बहुत सारी कंपनियां सामने आ रही हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन एनजीओज आ रहे हैं सामने, बहुत सारे इंस्टीट्यूट आ रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कैपेबल हैं आपकी हेल्प करने के लिए, लेकिन आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है। तो ये इन्फॉर्मेशन भी उस दिन आपको दी जाएगी। तो यदि आप सफल हो गए, आप मेहनत किए, तो आपको आगे की दिक्कतें नहीं होगी। एक रुपये आपके घर से नहीं लगेगा, कितना भी इकोनॉमिकली कमज़ोर क्यों ना हो, आप ख्वाब देख सकते हैं, पूरा कर सकते हैं आईटीएन बनने का, डॉक्टर बनने का। तो हमें लगता है कि इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, पोटेंशियल को पहचानते हुए आप आइए, उस दिन हम लोगों से मिलिए। ये मौका है आपके लिए, आप गंवाइएगा नहीं। यदि आप प्रूव करते हैं, आपकी शिकायत हमेशा रहती है कि समाज हमको मौका नहीं दिया, हम इकोनॉमिकली कमज़ोर थे, इस तबके से थे, इस इलाके से थे, हमको मौका नहीं मिला। तो मौका मिला है, भुना लीजिए और अपने सपने को पूरा कर लीजिए। Thank you so much, wish you all the best.